Triangle P Q R is inscribed in a circle. तो आप एक सर्कल देख सकते हैं, Triangle PQR उसके अंदर है। इंस्क्राइब्ड इसको तब बोलते हैं जब ट्रायंगल के तीनों वर्टाइसेस सर्कल पर लाई करते हों। तो Triangle PQR का पी सर्कल पर लाई करता है, क्यू भी सर्कल पर लाई करता है, आर भी सर्कल पर लाई करता है। ओके, ये जो सर्कल है इसकी radius are units है और इस सर्कल का जो centre है वो ओ है और PR इस सर्कल का diameter है, क्योंकि ये जो कॉर्ड है ये ओ से पास हो रही है, centre से पास हो रही है, तो ये PR diameter हो गया। और angle RQO beta है, एंगल are से निकले क्यू की तरफ गए, क्यू से निकले ओ की तरफ गए, तो एंगल RQO मतलब ये एंगल beta है। आ, बताना है कि Q R raise to the power four minus P Q R raise to the power four की वैल्यू क्या होगी आर और beta के टर्म्स में। और हमें स्टेप्स दिखाने हैं अपने और वैलिड रीजंस देने हैं। तो चलें, सारे काम वैलिड रीजंस के साथ ही होंगे, स्टेप्स भी दिखाता हूँ मैं। तो सबसे पहले आप ये देखो कि triangle O R Q, O ये है, आर ये है और ये रहा triangle O R Q. Black colour का आपको ट्रायंगल दिखा होगा ओ आर क्यू। तो जो ये Triangle O R Q है ना, इस ट्रायंगल में ये ओ आर क्या है, radius है, ओ क्यू क्या है, radius है। तो radius तो सारी की सारी इक्वल होती हैं किसी किसी भी ट्रायंगल के अंदर में, सॉरी किसी किसी भी सर्कल के अंदर में। तो हम ये बोलेंगे सबसे पहले कि ये जो ओ आर है ना, ये ओ क्यू के इक्वल है। ओ आर और ओ क्यू इक्वल हैं क्योंकि दोनों के दोनों क्या हैं, दोनों के दोनों रेडियाई हैं। Radius के प्लूरल को हम रेडियाई बोलते हैं। सिंगल है तो radius बोलेंगे, एक से ज़्यादा है radius तो उनको रेडियाई बोलते हैं। तो ओ आर और ओ क्यू सेम सर्कल की रेडियाई हैं, इसलिए आपस में इक्वल होंगी। तो अगर ये दोनों आपस में इक्वल हो गए तो जो मैं आपको ट्रायंगल दिखा रहा था, ये ट्रायंगल तो आइसोसेलेस हो जाएगा, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड्स इक्वल होते हैं। तो हमने इस तरह से ये प्रूव कर दिया कि triangle O R Q is isosceles triangle, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ठीक है ना। अब अगर ये आइसोसेलेस है तो इसमें दो साइड्स तो इक्वल हैं ही, इन दो साइड्स के जो ऑपोजिट एंगल्स होंगे वो भी आपस में इक्वल होंगे, ठीक है ना। तो ओ क्यू के ऑपोजिट क्या एंगल है, ये एंगल are है, और ओ आर के ऑपोजिट एंगल क्या है, ये beta है। तो इन दोनों एंगल्स को आपस में इक्वल रहना है, तो इसका मतलब यहाँ पर भी एंगल beta ही आ जाएगा। ओके, मतलब एंगल ओ आर क्यू भी beta हो जाएगा। तो आप क्या लिखोगे, एंगल ओ आर क्यू और एंगल ओ क्यू आर, ये दोनों ही beta के इक्वल रहेंगे, ठीक है ना। तो ये एंगल हो गया beta. अब ज़रा देखो, ये जो पूरा एंगल है ये 90 है। अब एक सवाल होगा कि सर ये 90 कहाँ से आ गया, तो सुनिए, आ, ये जो PR है ना, ये डायमीटर है, डायमीटर है, डायमीटर है, ओके। तो डायमीटर से सरकमफ्रेंस पर जो एंगल बनता है वो 90 डिग्री बनता है। तो ये रहा डायमीटर, डायमीटर का एक एंड है आर और दूसरा एंड है पी। तो अगर आर से एक लाइन निकले और पी से एक लाइन निकले और सरकमफ्रेंस पर जाकर किसी पॉइंट पर मीट कर जाएं, मिल जाएं, तो वहाँ पर जो एंगल बनता है वो 90 बनता है। हम बोलते हैं कि ये एंगल किसने बनाया, ये PR ने बनाया, ये डायमीटर ने बनाया। और डायमीटर जब भी कभी सरकमफ्रेंस पर कोई एंगल सबटेंड करेगा तो वो 90 डिग्री ही होगा, इस बात को याद रखिए। तो एंगल PQR तो 90 डिग्री है, angle PQR is 90 degree, angle PQR is 90 degree. Reason में हम लिख देंगे angle subtended by, angle subtended by, uh, diameter, diameter से बना है ये एंगल, तो ये 90 डिग्री होगा। अच्छा, अब अगर ये, हाँ, 90 डिग्री है तो ये पूरा Triangle PQR क्या हो गया, PQR तो राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। Okay, now triangle PQR, आपको P समझ में आ रहा है? हैंड राइटिंग मेरी बहुत बुरी है ना। Triangle PQR is a right angled triangle. तो अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसमें तो हम TRIGONOMETRY लगा सकते हैं। ओके, तो हम क्या लिख सकते हैं, हम लिखेंगे इन Triangle P, R Q, ये देखो इस एंगल को हम यूज़ करेंगे तो इस एंगल के ठीक सामने जो होगा मतलब PQ, इसको परपेंडिकुलर बोला जाएगा। 90 के ठीक सामने मतलब PR को हाइपोटेन्यूज बोला जाएगा, और जो ये साइड बच गया है RQ, इसे हम बेस बोलेंगे। तो PQ perpendicular रहेगा, PR hypotenuse रहेगा, RQ base रहेगा। चलो जी, पहले मैं कॉस यूज़ कर लेता हूँ, then मैं साइन यूज़ कर लूँगा। तो Triangle PRQ में मैं पहले कॉस beta यूज़ करता हूँ। ओके, इस तरफ हम कॉस कर लेते हैं, इस तरफ हम साइन, साइन कर लेते हैं। तो इधर कॉस beta पता करता हूँ और इधर मैं साइन beta पता करता हूँ। कॉस होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज और साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो बेस क्या है, बेस है RQ और हाइपोटेन्यूज है RP। तो RQ upon RP लिखता हूँ मैं, RQ upon RP। लेकिन RP तो डायमीटर है ना, RP तो डायमीटर है और डायमीटर की वैल्यू तो हम जानते हैं, ये R है, ये R है, क्योंकि radius की वैल्यू R, R given थी यहाँ पर। तो अगर ये है R और ये है R, तो ये पूरा डायमीटर क्या हो गया, R plus R two R हो गया। तो आप डायमीटर को लिख सकते हो टू आर। इधर आ जाइए साइन beta की तरफ। साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर है PQ, hypotenuse है वही R plus R two R, तो PQ upon two R, PQ upon two R. बात क्लियर है? अच्छा जी, अब आप यहाँ से RQ की वैल्यू निकाल सकते हो। इस टू आर को भेज दो लेफ्ट साइड में, तो टू आर जाएगा, कॉस beta को मल्टीप्लाई कर देगा, तो आपको मिलेगा two R into cos beta, ये हो जाएगी RQ की वैल्यू, ठीक है ना। यहाँ से आप साइन beta की वैल्यू निकाल सकते हो, सॉरी PO की वैल्यू निकाल सकते हो। ओके, PO की वैल्यू, PO ही है ना, सॉरी PQ था ये, ये PQ था, ये PQ था, हाँ। तो क्या हो जाएगा, two R into sine beta, ये PQ की वैल्यू हो जाएगी।
सॉरी पी क्यू की वैल्यू हो जाएगी। अब ज़रा देखो आपको मालूम क्या करना था, आपको बताना था Q R raise to the power four minus P Q raise to the power four की वैल्यू are और beta के टर्म्स में बतानी थी। तो क्या निकालना था, Q R raise to the power four minus P Q raise to the power four, इसी की वैल्यू बतानी है ना, यही है ना, यही है ना, यही ना, क्यू आर की power four minus P Q की पावर फोर, ठीक है। अब क्यू आर का मतलब तो हमको मालूम ही है, क्यू आर का मतलब क्या है, यही तो है क्यू आर, इसको आर क्यू बोलो या क्यू आर बोलो सेम बात तो है। तो यह है टू आर कॉस beta, तो आप ऐसा करो ना, इसकी जगह पर लिख दो two R cos beta, power four है तो आप पावर फोर लगा दो, माइनस पी क्यू की पावर फोर, पी क्यू का मतलब कितना है, पी क्यू है ये two R sine beta, two R sine beta, तो टू लिखिए, आर लिखिए, साइन लिखिए, beta लिखिए, पावर लगा दीजिए फोर। अब इस पूरे पर पावर फोर लगी है ना, मतलब टू पर भी पावर फोर है, आर पर भी पावर फोर है, कॉस beta पर भी पावर फोर है। तो two raise to the power four का मतलब होता है two into two into two into two, मतलब सिक्सटीन। Are की पावर फोर हो जाएगा ये, और कॉस की पावर भी फोर हो जाएगा, कॉस की पावर फोर beta माइनस, इसी तरह यहाँ पर टू की पावर फोर मतलब सिक्सटीन, are की पावर फोर हो जाएगा और sine raise to the power four beta हो जाएगा। अब सिक्सटीन दोनों जगह पर है, R raise to the power four दोनों जगह पर है, तो ये तो भाई हो जाएगा कॉमन। ओके, सिक्सटीन ले लेते हैं common, R raise to the power four ले लेते हैं कॉमन, तो अब क्या बचेगा, ये बचेगा cos raise to the power four beta minus sine raise to the power four beta. I hope आपको इतना क्लियर है। अब sixteen R raise to the power four आप कॉपी कर दो। अभी आप क्या कर सकते हो ना कि इस cos raise to the power four beta को यूँ लिख सकते हो, कॉस स्क्वायर beta और इसके ऊपर स्क्वायर लगा दो, माइनस साइन स्क्वायर beta और उसके ऊपर स्क्वायर लगा दो। तो मैंने इस फोर को ब्रेक कर दिया है, फोर का मतलब होता है टू इंटू टू, तो एक टू यहाँ चला गया, एक टू ऊपर चला गया। इस फोर का मतलब होता है टू इंटू टू, तो टू यहाँ है, टू यहाँ है, ठीक है ना। अब मैं लिखता हूँ sixteen R raise to the power four और इसका क्या होगा वो ज़रा देखते हैं। तो ज़रा आगे देखो, आपको ये आइडेंटिटी मालूम होनी चाहिए कि A square minus B square का मतलब होता है A plus B into A minus B, right. A square minus B square होता है A plus B into A minus B. तो यहाँ पर आप देखिए ये कॉस स्क्वायर beta के ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है, साइन स्क्वायर beta के ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है, ओके। तो इस वैल्यू के ऊपर स्क्वायर लगा है, इस वैल्यू के ऊपर भी स्क्वायर लगा है और बीच में है माइनस का साइन। तो जब दो नंबर्स पर स्क्वायर लगा हो और उनके बीच में माइनस का साइन हो तो क्या करते हैं, दो ब्रैकेट बना लो आप, एक ब्रैकेट में इन दोनों को ऐड कर दो और दूसरे ब्रैकेट में पहले में से दूसरे को सब्ट्रैक्ट कर लो। तो यहाँ मैं क्या करता हूँ, cos square beta plus sine square beta कर लेता हूँ और यहाँ मैं cos square beta minus sine square beta कर लेता हूँ।
ओके, अब एक चीज़ और, और आपको मालूम होनी चाहिए कि cos square theta plus sine square theta की वैल्यू वन होती है। Okay, sine square theta plus cos square theta की वैल्यू वन होती है। तो ये चीज़ का सम हमेशा वन होता है। बस शर्त ये है कि जहाँ पर मैंने थीटा लिखा है ना, यहाँ पर जो भी एंगल्स हों आपस में इक्वल हों। Like cos square thirty plus sine square thirty की वैल्यू वन होगी, cos square ten plus sine square ten की वैल्यू वन होगी। तो इसी तरह cos square beta plus sine square beta की वैल्यू वन हो जाती है, ये तो पूरा वन हो जाएगा। ओके, तो वन से किसी भी चीज़ को मल्टीप्लाई करोगे तो you know बाकी जो नंबर वही मिल जाएगा। लाइक वन को सिक्स से मल्टीप्लाई किया सिक्स मिलेगा, वन को इससे मल्टीप्लाई करो तो बस यही मिल जाएगा। तो ये ब्रैकेट के बाहर sixteen r raise to the power four रहेगा और ब्रैकेट के अंदर अब सिर्फ ये रहेगा cos square beta minus sine square beta. तो आप चाहते थे कि मैं इसकी वैल्यू को आर और beta के टर्म्स में लिख दूँ, तो देखो जो मैंने दिया है ना इसमें आर है और beta है, मैंने इन्हीं के टर्म्स में लिख दिया है। I hope ये क्लियर है आपको।